वंदे मातरम साथियों, देश में मम्प्स यानी कि गलसुआ माता या गलसुआ के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। तमिलनाडु, केरल और राजस्थान या फिर दिल्ली एनसीआर के बाद अब छत्तीसगढ़ में भी इसका प्रकोप देखने को मिल रहा है। ये वायरस चेहरे के दोनों तरफ स्थित लार बनाने वाली पैरोटिड ग्रंथियों को निशाना बनाता है, जिससे चेहरे पर सूजन आ जाती है। मम्प्स अति संक्रामक वायरल इन्फेक्शन है। ऐसे में इसके प्रसार का खतरा काफ़ी अधिक होता है। ये खांसने या छींकने के दौरान निकलने वाले पदार्थ के जरिए फैलता है। ख़ास तौर पर ये बच्चों को अपना शिकार बनाता है। मम्प्स को गलगंड, गलसुआ या फिर कंठमाला के नाम से भी जाना जाता है। ये एक संक्रामक रोग है जो ज़्यादातर गाल के नीचे जबड़ों के पास स्थित पैरोटिड ग्रंथियों में संक्रमण के फैलने से होता है। ये ग्रंथियां लार बनाती हैं। संक्रमण के कारण इस रोग में गालों में सूजन आ जाती है। इस रोग के लक्षण बहुत बाद में दिखते हैं। आमतौर पर बचपन से युवावस्था में प्रवेश होने तक इस बीमारी की संभावना रहती है, मगर आजकल ये किसी भी उम्र में देखा जा सकता है। ये कोई गंभीर रोग नहीं, लेकिन इसकी वजह से चेहरा भद्दा दिखने लगता है और गालों और गर्दन में भी दर्द होने लगता है। कुछ खाते हैं तो निगलने में भी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। गलसुआ के लक्षण शुरुआत में नज़र नहीं आते। वायरस के संपर्क में आने के लगभग 15 से 20 दिन बाद इसके लक्षण दिखना शुरू होते हैं। गलसुआ के ज़्यादातर लक्षण टॉन्सिल्स से मिलते हैं, इसलिए बहुत से लोग टॉन्सिल्स और गलसुआ में अंतर नहीं कर पाते हैं। बुखार, सिर दर्द, भूख न लगना, कमज़ोरी, चबाने और निगलने में दर्द होना और गालों में सूजन आदि लक्षण गलसुआ के भी हैं और टॉन्सिल्स के भी। कई बार सिर्फ एक तरह की ही ग्रंथि में सूजन आ जाती है। इसके रोगियों को पेट में तेज दर्द और उल्टी की समस्या हो जाती है। गलसुआ के कारण पुरुषों के अंडकोश में दर्द और प्रजनन क्षमता पर भी बुरा असर पड़ सकता है। कभी-कभी स्तन में सूजन, दिमाग की झिल्ली पर व दिमाग में सूजन आदि देखने को मिल सकते हैं। हालांकि इसकी संभावना काफ़ी कम होती है। इसके 10 में से एक मरीज को मेनिंजाइटिस या एंसेफलाइटिस के लक्षण भी उभर सकते हैं और अस्थायी रूप से बहरेपन की समस्या भी हो सकती है। गलसुआ चूंकि एक संक्रामक रोग है, इसलिए एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में ये आसानी से फैल जाता है। गलसुआ के वायरस से प्रभावित रोगी पैरोटिड ग्रंथि में सूजन शुरू होने के 7 दिन पहले और 7 दिन बाद तक संक्रमण फैला सकता है। ये संक्रमण संक्रमित लार, छींकने या खांसने और संक्रमित व्यक्तियों के साथ बर्तन साझा करने के माध्यम से भी फैल सकता है। इस रोग में कानों के एकदम सामने जबड़े में सूजन दिखाई देती है। कई बार चिकित्सक भी गलसुआ और टॉन्सिल्स के लक्षणों में कंफ्यूज हो जाते हैं, तो इसके लिए ब्लड की जांच की जाती है। ब्लड में एंटीबॉडीज़ की उपस्थिति आसानी से वायरल संक्रमण की पुष्टि कर देते हैं।
इसके उपचार की बात करें तो आमतौर पर किसी भी रोग के होने पर हमें एंटीबायोटिक दवाएं दी जाती हैं। गलसुआ एक तरह का वायरल इन्फेक्शन है, इसलिए गलसुआ होने पर एंटीबायोटिक दवाओं का सेवन नहीं किया जाता। मांसपेशियों का दर्द और पैरोटिड ग्रंथि में सूजन की वजह से मरीजों को बहुत दर्द होता है, जिसे कम करने के लिए दर्द निवारक दवाएं दी जाती हैं। गलसुआ आमतौर पर 10 से 12 दिनों में स्वतः ठीक हो जाता है। प्रत्येक पैरोटिड ग्रंथि की सूजन उतारने में एक सप्ताह लग जाता है, लेकिन दोनों ग्रंथियों में एक समय समान सूजन नहीं होती। गलसुआ होने पर गालों की बर्फ से सिकाई की जाती है। इसके अलावा गलसुआ चूंकि शरीर में वायरस के प्रवेश से होता है, इसलिए इस रोग में खूब पानी पीने की सलाह दी जाती है। इसके अलावा गलसुआ होने पर गर्म पानी का गरारा करने से भी दर्द में आराम मिलता है। इसमें रोगी को अम्लीय पदार्थों व फल के रसों का सेवन करने से मना किया जाता है। फिर भी इसके लक्षण दिखते ही आप अपने फैमिली डॉक्टर या अपने चिकित्सक से परामर्श ज़रूर ले लें, क्योंकि लापरवाही किसी भी बीमारी के लिए घातक हो सकता है। आशा करता हूँ आज की जानकारी आपके काफ़ी काम की रही होगी। वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में ऐसी किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।